हिमाचल विशेश की बात करेंगे और अब हम आपको एक कहानी सुनाएंगे ये लेकिन आज की कहानी खुबसूरत पहाड के पीछे डराबनी है देखिए देवनगरी कही जाने वाला हिमाचल पुदेश राज्ये किसी स्वर्ग से कम नहीं है यहां के उचे-उचे पहाड हरे भरे मैदान और खुबसूरत वादिया किसी को भी अपनी तरफ आकरशित कर लेती है हिमाचल की देश में कई ऐसे प्रियटन स्खल है जो ना किवल देश भर में बलकि दुनिया भर में प्रस्तिद्ध है आज हम आपको हिमाचल विशेश में एक ऐसी ही कहनी बताएंगी जिसे सुनकर आपकी रूम काप उठेगी सोजी एक खुबसूरत पहाड और उस खुबसूरत पहाड के पीछे एक डरावनी कहानी आज एक ऐसे ही खुबसूरत पहाड पर बते दक्षई की हम आपको कहानी सुनाएंगे दक्षई को मुगलकाल से भूतिया किस्तों के लिए जाना जाता है ऐसा कहा जाता है कि मुगलकाल में जो व्यस्ती राजा से गदारी करता था उसे दाग शाही कहते थे जिसका मतलब है शाही दाग और ऐसे अपरादियों को सजा देने के लिए वहाँ पर एक जेल बनाई गई और धीरे धीरे उस जगे का नाम दक्षाई पड़ गया इसके अलावा एक प्रचलित कहानी के अनुसार दक्षाई जेल में कैदियों को कड़ी यातनाए और कठोर सजा दी जाती थी जिससे जेल में उनकी मृत्यू हो गई थी कहा जाता है कि आज भी उन कैदियों की आत्मा यहां रहती है यह जेल उस समय के हिमाचल के काला पानी के नाम से मश्हूर थी कहते हैं कि यहां पर रात के समय जाना खत्रे से खाली नहीं है वही कुछ लोगों का कहना है कि लगबग 1909 इसवी में देश में ब्रिटिस हुकूमत थी ब्रिटिस मेजर जोर्ज वेस्टन अपनी पत्नी मेरी कॉम के साथ दक्षाई में रहता था मेजर डोक्टर था और उनकी पत्नी नर्ड थी लेकिन उनके कोई संतान नहीं थी एक बार मेजर को और उनकी पत्नी को एक संत मिला जिनके आसिरवाद के बाद उनकी पत्नी प्रेगनेंट हुई लेकिन प्रेगनेंसी के आठवे महिने में ही मेजर की पत्नी की मोत हो गई उस समय मेजर ने अपनी पत्नी और अजनमे बच्चे को दक्षाई में दफना दिया और उनके लिए खूपसूरत कब्र बनवाई कहा जाता है कि मेरी की कब्र को बनवाने के लिए संग्मर मर को इंगलेंट से मंगवाया गया था समय बीटा गया और मेरी की कब्र से जुड़े किस्ते दुनिया भर में फैलते गरें ऐसा भी कहा जाता है कि यहाँ पर रहने वाले लोगों का मानना था कि जो गर्भुवती महिला मेरी की कबर से संगमरमर का टुकड़ा ले जाती है उसको बेटा पैदा होगा कई लोगों ने बेटे के जन्म के लालच में यहां से संगमरमर ले जाना शुरू कर दिया जिसे मैरी की कब्र का खूपसूरत स्ट्रक्चर बिगडने लगा कहते हैं कि मैरी ने अपनी कब्र को बचाने के लिए लोगों को वहाँ पर परिशान करना शुरू कर दिया कई लोगों का तो ये भी दावा है कि वहाँ पर कई लोगों ने मेरी को की आत्मा को घूमते हुए भी देखा था इसलिए इस खूपसूरत जखें की पीछे दो पहलू है